हेलो एब्रीवन कैसे आप सब आप सब आप सभी अच्छे होंगे और आज मैं बनाने जा रही हूँ चिकन मुमोस एंड वेज मुमोस क्योंकि कुछ फ्रेंड्स की फर्माइश थी और कुछ हम लोग भी खाना चाते थे तो स्टाट करते हैं यह मैंने वन बाउल मैदा लिया है यह वाली का टोरी और इसमें मैं तोड़ासा चुटकी बड़ सोड़ा और नमक अड़ करूंगी और इसको फिर हम मैदा को गून लेंगे अब चिकन स्टॉफिंग मैं हमने जो जो एड़ किया है वो मैंने एक फोटो एड़ की है उसमें सारा डिसक्रिب्शन लिखा है क्या क्या मैंने अड़किया है साइद में झातनी बॉइल करने लिए 3 दिमाटर और 3 साबूत मिर्ची ओबालने के लिए रखिए ब्लांच हो जाए जिसे यह आपके सारे इंग्रेडियन्ट है इसको पॉस करके आप ले सकते हैं अब यहां पर मैं मैदे को अच्छे से गुंद रही हो डो बनाने के लिए और मैदे को जितने देर तक आप गुंद रहेंगे उतना ही यह सॉफ्ट होता है हमें एक सॉफ्ट डो चाहिए इसमें मैंने थोड़ा थोड़ा पानी आड़ करके गुंदा है और थोड़ा सा मैंने इसमें ऐल लिय जो उसका पानी है वो फेक दोंगी तो ज्छान के विंस तो टमैटो और तीन टमैटो और जो साबुत मिर्ची है वो ज्यादा नहीं लेनी है बहुत जादा स्पाइसी हो जाएगा तो दो तीन पीस लेके मैं उसको मिक्सी में ग्राइंड करने के लिए रेडी कर रहे हूं साथ यह पूल शेप में सारी वेजिस रेडी हो जाती है तो मैंने लिया गाजर क्याबज अण्ड ओन्यान लिया है कुछ काली क्लोफ लिये है अब इनको एक साथ मैं अन्यान को मैंने बाद में चौप किया है क्जिकि इसमें एक साथ में नीजी नहीं आ पाएंगी तो चॉपिं मैं मैंने लिया है चिकन की स्टाफिंग के लिए और यह सारा गार्लिक चिकन की स्टाफिंग में जाएगा इतना ही गार्लिक मैंने वेज के लिए भी लिया है जो वेज की स्टाफिंग डडी हो गई है इसमें मैंने पहले थोड़ा सॉल्ट डाला था और 5-10 मिनट्स के लिए तो इसका जितना भी excess water था वो release हो गया था फिर मैंने एक सुती कपड़े में लेखे उसको squeeze कर लिया जो कि बहुत important है otherwise आप मोमोस में जब stuffing फिल करेंगे तो ठीक से बाइंग नहीं होंगे और वो पानी की वज़े से फिचलता रहेगा अब यह मैंने जो stuffing लिया है या after squeezing लिया है जिसमें से salt already जा चुका है तो मैंने इसमें अलग से फिर salt add किया and थोड़ा chopped garlic add किया and इसमें थोड़ा सा soya sauce जैसे आपने देखा है और थोड़ा सा vinegar half table spoon आप मान सकते जादा लेने से फिर वो citrus flavor देता है तो यह सारा चीज़े डालने के बाद मैंने इसको अच्छे से mix द स्कविया फिर चोटी चोटी पूरी बनाके उसको बेल रहीं जितना हो सके कम ५ार्टर टर्स करना है मैं मैंडा मैं यूश्ट मैंने मैया हूंदा लिया है यह थोड़ा ऐसे बार-बार कर चिपकता है बड़ बहुत केरफुली मैं इसको बेल रही है जितना हो सके उतना पतला बेले आप जो भी शेप आपको पसंद ओव आप ले सकते हैं और में को एक ही शेप बहुत अच्छे चाती है तो मैं इतिके ने में अच्छा लगता बनाने में भी इसी है आप ट्राइ किजे घर पे बहुत रचे सब को पसंद आया था मैंने अपने फेंज को भीजा था फैमली को दिया था तो उनको भी अच्छा लगा and we had enjoyed a lot तो आप ट्राइ किजे फैमली को खट्रेब लाइए and पाटी किजे मॉमूल वो को स्टीम किजे for 15 minutes and do try this recipe at home if you like this video please like my video subscribe this channel for more videos thank you so much for watching